तो सॉल्व करते हैं आज का ये क्वेश्चन। इसके अंदर है अपने पास टू सेक स्क्वायर थीटा है, माइनस सेक थीटा की पावर फोर है, minus two cosec square theta plus cosec theta की पावर फोर है, और इसको इक्वल करना है कॉट थीटा की power four minus tan theta की पावर फोर के। तो अपनी जो लेफ्ट हैंड साइड है वहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे कॉसेक थीटा की पावर फोर है, पॉजिटिव है, इसको मैं सबसे पहले लिख लेता हूँ, कॉसेक थीटा की पावर फोर है और साथ में है minus two cosec square theta, फिर है माइनस सेक थीटा की पावर फोर है और प्लस के अंदर है अपने पास टू सेक स्क्वायर थीटा। ये हमें दिया हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग जब देखेंगे कि कॉसेक थीटा की पावर फोर है, कॉसेक स्क्वायर थीटा है और साथ में टू भी है, तो कहीं ना कहीं हम लोग ए माइनस बी का होल स्क्वायर बना सकते हैं, A square minus two A B plus B square. तो प्लस के अंदर ऐसा कौन सी टर्म लें जिसकी वजह से अपनी आइडेंटिटी बन जाए। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर ये अपने पास कॉसेक थीटा की power four minus two cosec square theta और प्लस के अंदर वन ले लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखेंगे तो ये एक तरीके से कॉसेक स्क्वायर थीटा का स्क्वायर हो गया, minus two A B, A का मतलब कॉसेक स्क्वायर थीटा, बी का मतलब वन हो जाएगा। तो इस तरीके से ये आइडेंटिटी बन जाएगी। इसी तरीके से आगे वाले के अंदर बात करें, माइनस सेक थीटा की पावर फोर है plus two sec square theta, तो यहाँ पर प्लस वन किया है तो यहाँ पे माइनस वन कर देते हैं ताकि दोनों इक्वल हो जाएं, जैसे अपने पास पहले वाला था सेम टू सेम उसी तरीके से। तो इस वाले पार्ट के अंदर तो अपने पास आइडेंटिटी बन गई क्या, ये अपने पास हो जाएगा कॉसेक स्क्वायर थीटा और बीच में माइनस का साइन है तो माइनस वन का होल स्क्वायर। आप लोग इसको सॉल्व करके देख सकते हैं कि ये हो गया अपने पास ए माइनस बी, तो ए का स्क्वायर तो पावर फोर हो जाएगी माइनस टू ए बी, तो टू आ गया, ए का मतलब कॉसेक स्क्वायर आ गया, बी का मतलब वन आ गया, तो ये वाला आ जाएगा, और प्लस के अंदर बी स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर करेंगे तो वन आ जाएगा। तो यहाँ से ये वाला पार्ट तो अपने पास सॉल्व हो गया। बात करते हैं इसकी, तो यहाँ पर माइनस का साइन सबसे पहले कॉमन ले लेते हैं, तो माइनस जब इन तीनों में से कॉमन लेंगे तो अपने पास आ जाएगा जो सेक थीटा है उसकी पावर फोर प्लस यहाँ पे माइनस का साइन कॉमन ले लिया तो प्लस की जगह माइनस आ जाएगा टू सेक स्क्वायर थीटा, और माइनस कॉमन लेंगे तो माइनस की जगह यहाँ पर भी क्या आ जाएगा प्लस। तो इस तरीके से ये भी सेम टू सेम इसी तरीके से बन चुका है, तो यहाँ पर भी अपनी आइडेंटिटी लग जाएगी। इसको तो ऐसे कैसे लिख दिया, cosec square theta minus one का होल स्क्वायर, और ये वाली आइडेंटिटी आप लोग जान चुके होंगे कि कौन सी लगानी है हमें वापस से। और यहाँ पर सेक थीटा की पावर फोर है minus two sec square theta plus one, तो ये भी क्या हो जाएगा sec square theta minus one का होल स्क्वायर। ये ए माइनस बी तो ए का स्क्वायर आ गया माइनस टू ए बी और प्लस बी स्क्वायर। अब हमें पता है कि one plus tan square equal to sec square था और one plus cot square theta वो इक्वल था कॉसेक स्क्वायर के, तो वन को उधर ट्रांसपोज करेंगे तो cosec square theta minus one का मतलब क्या हो जाएगा अपने पास कॉट स्क्वायर थीटा, तो ये अपनी आइडेंटिटी आ जाएगी यहाँ पे cosec square theta minus one की जगह कॉट स्क्वायर थीटा और इसका स्क्वायर आ जाएगा माइनस, और sec square theta minus one का मतलब हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा, तो इसकी जगह लिखेंगे टेन स्क्वायर थीटा और इसका स्क्वायर यहाँ पर है ही। तो इस तरीके से यहाँ पर आ गई अपने पास कॉट थीटा की पावर फोर स्क्वायर हो गया इसका माइनस इसी तरीके से इधर स्क्वायर हो गया तो टेन थीटा की पावर कितनी आ जाएगी? फोर, जो कि अपनी राइट हैंड साइड है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का अपने पास आंसर आ गया जो हमें प्रूव करना था। तो उम्मीद आप लोगों को अच्छे से ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.